तो फ्रेंड्स फानेल हमारे पास आ चुका है रेड्मी का लेटेस्ट लॉंचिंग स्मार्टफोन रेड्मी नोड थर्टीम प्रो वैसे यह फोन 26 अज़र रुपए में लॉंच हो चुका है बट अगर आपको 23 अज़र रुपए में पर्चेस करना है तो काफी आसनी से हो चुका है एंड सेल के दवरान 500 रुपए का कोपन मिल जाता है 500 रुपए के सुपर कोईस लगा सकते हैं और ऐसे से बैंक के क्रिडिट कार्ड के पर 200 रुपए का इंस्टन डिसकौर मिल जाता है जल्दी से जल्दी से ओफ़र का फाइदा उठा लीजे तो चलिए जल्द देखने को मिल जाता हैं इस बार आपको बॉक्स के अंदर क्या कुछ आस बॉक्स को बॉक्स करने के बाद एक चोटा सा लीड पैकट मिल जाता है एक सिम एजक्टर पिन देखने को मिल जाता है यूजर गाइड मतलब की यूजर मैनुल का डरक्मेंडेशन मिल जाता है इसके बदल सिलिकोन मोटेरल का टीप यूए केस कर अगर मिल जाता है जिसके कौलिटी मेरे सब से काफी ज़ादा प्रीमियम लगी है इसके बाद बॉक्स के अंदर मिल जागा है हैंडसेट जो कि है Redmi Note 13 Pro का हैंडसेट जो कि specially मैंने और परपल कलर पर्चस किया है वेसे इसका एक और कलर मिल जाता है जो कि है आर्टिक वाइट एंड मीडिनेट ब्लैक इसके बाद बॉक्स का अंदर देखने को मिल जागा इसके बाद मिल जाती डीटा केबल जो कि यूजबी टेक्सी डीटा केबल देखने को मिल जाते हैं अब दोस्तों एक्च्वल में नजर डालेंगे Redmi Note 13 Pro 5G स्मार्टफून की तरह तो दोस्तों यह Redmi Note यह सबसे इसका सबसे सब्सक्राव डिवाइस जो कि यहर काफी मेजर अप्राइज के साथ लाँज फोशोच का है तो चलिए जल्दी से करेंगे सब को स्टाइब को और छुटरी को होते इसके कुछ अपन तो इस फोन के रीट ऑल में कंवर्फटर बॉलिमर को मिल जाता है कुछ बीज़ुर्ट इसके लाइवाद करेंगें साप कि बादerson पर डॉपर मिल जाता है। इसके लिए सब्सक्राइब जाता है जिसमें एक इसाथ दो नयनो सिमका डिसट कर सकते है। इसके लिए दोसर डॉप साथ के बार में बात करेंगे तो 315 mm audio jack मिल जाता है। secondary stereo speaker मिल जाता है, secondary noise cancellation का mic मिल जाता है। एक air blaster sensor मिल जाता है। चले दोस्तों बात करेंगे Redmi Note 13 Pro डिवस के डिजन एंड बिल्ड कोलेटी के बार में वेसे दोस्तों Redmi Note 13 Pro के सभी के सभी के सभी विरेट में इसके बार में बात करेंगे तो टोटली 187 ग्रेम्स का वेट आ जाता है काफिज़ परो टिश्तों इन अब हात करेंगे और यह काफिज़ प्रीमियम राविद देता है। इसके में शेक्स बात करेंगे इस different के डिस्प्ले के वारे में इस इस च्टे में 6.8 ह िंच का स्निट डिसक्रश प्रिवस्थ यह सिर्चा, बॉटी रूट्स पॉल वीव डिस्प्ले चाहिए इस वाधी काफी स्केनर का वी फीचर गए वाधी से खीट्री रूट्स का स्मूट अड़ रेफ्रेश रेट रहेता है का स्पोर्ट मिल जाता है वागता है , जिसके वजह से आपने शियाएं में Netflix से इसके content full HDR में watch कर सकते हैं YouTube HDR quality support के बार में बात करेंगे तो 4K वीडियो का support मिल जाता है मतलब कि 2160 pixel में 4K में वीडियो watch कर सकते हैं इसके बाद डिस्प्ले क्वालिटी के बार में बात करेंगे तो काफी जबर्दस and outstanding आपको display quality मिल जागी क्योंकि Redmi Note 13 Pro डिस में HDR 10 Plus का support मिल जाता है Dolby Vision का support मिल जाता है वह भी 12 bit की colors मिल जाते है जिसके वज़से काफी ज़दा brighter display मिल जाता है एंड जो colors से काफी ज़दा vibrant and enhanced type के colors देखने को मिल जाते है पंची टैप की boosted colors देखने को मिल जाते हैं so display की quality काफी जबर्दस and outstanding आपको इस दिवस में मिल जाएगी चले दोस्तों बात करेंगे इस दिवस के camera काफी जबर्दस मिल जाता है जिसमें Samsung HP 3 का sensor मिल जाता है इसके लिए दोसो camera features के बार में बात करेंगे तो फोटो मोड में काफी सरी features मिल जाता है यह camera mode का feature मिल जाता है 200 MP का dedicated mode मिल जाता है इस cinematic के लिए short film mode भी मिल जाता है वीडियोग्राफी के बार में बात करेंगे तो 4K at a 30 fps में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते है और 1080 pixels at a 60 fps में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते है साथ इसाथ अगर आपको video stabilization चाहिए तो यहाँ पर stabilization का भी support मिल जाता है वीडियोग्राफी के वार में वीडियोग्राफी में 4K at a 30 fps का support मिल जाता है अगर आपके video quality पसंद आती है तो नीचे comment box में जरूर बदा सकते है चले दोसे बात करेंगे इस device के प्रोसेसर और पर्फॉर्मस के वारे में तो इस device में snapdragon 7s gen 2 का processor मिल जाता है जो के 4nm architecture पर वेस्ट है इसके लगबग दे सकते 564,000 से भी जाद इसका score निकल के आ जाता है इसके बादे cpu throttling test के बार में बात करेंगे तो first attempt में 93% का peak performance देखने को मिल जोगा है इसके लिए बात करेंगे गेमिंग के वारे में देशते गेमिंग काफी तग्री देखने को मिल जाती है क्योंकि दोस्तों बीजय में गेमिंग ग्राफिक्स के बार में बात करेंगे तो smooth, balance, hd and hdr तक आपको एक्स्ट्रीम ग्राफिक्स का support मिल जाता है मतलब कि constantly यहापे 60fps का support मिल जाता है और सबसे higher graphics के बार में बात करेंगे तो ultra hd का support आपको इस ड्रस में मिल जाता है इसके लिए ओवर हीटिंग एश्यू बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलेगा आपको पच्छी सब्सक्राइब के अंदर एक बेस्ट गेमिंग फोन पर्चास करना है की स्मूथ गेमिंच मिल जाता है कंट्रोल सेंटर के बार में बात करेंगे तो ब्लॉर इफेक्ट में कंट्रोल सेंटर मिल जाता है इसके बाए दोस्तों जैस्ट में डॉल स्टेरी स्पीकर का भी सपोर्ट मिल जाता है उपर से हमको डॉल भी अटमॉस का भी सपोर्ट मिल जाता है इसके ऑडियो कॉलिटी वह जाता है एंद फैस अनलोग के फीचर मिल जाता है एद दोने की स्पीड के बार में बात करेंगे तो काफी ज़दा फास्थ देखने को मिल जाता है fingerprint के बार में बात करेंगे तो इसका भी स्पीड काफी ज़दा मुझे फास्ट लगा है इसके बाइं तरेंसर्ट का बाहनी के बात करेंगे तो LPDDR4S-TAP का Level support मिल जाता है UFS storage 2.2 का delightful मिल जाता है 8GB on 2300 GB startering वेम देखने Google 깔 जेले सब करेंगे के बात क्रीथे के बारे में बाथ करेंगे के tens five g, 있वड्यभीड 2 प्निवेलwing Creek 5.2 का support मिल जाता है Wi-Fi 5 का support मिल जाता है साथे साथ Wi-Fi calling का भी support मिल जाता है तो दोस्तों आपको ये phone कैसा लगा आप मुझे नीचे comment box में जरूर बता सकते है So friends, I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आचुका होगा तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए अपने दोस्तों के साथ फिर मिलेंगे कुछ ऐसा ही इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ अपतर के लिए थेंक्यू, बबाई, टेक केर